एक ऐसा स्काम जो कल से न्यूज में बना हुआ है सिर्फ कल से ही नहीं कुछ महीनों पहले भी इसकी बहुत सारी ऐसी न्यूज आई थी कि सिम स्वाप फ्रॉड चल रहा है जिसकी वज़ा से आपको आपके पास कोई कॉल भी नहीं आती तो एक्चली है क्या ये सिम फ्रॉड सिम स्वाप फ्रॉड क्या है ये जिसके वज़ा से लोग अपने लाखो रुपए खो चुके आप यहाँ पर देख भी सकते हैं पचास लाख एक बिजनसमैन है उसके खाते से पचास लाख रुपए गायब हो गए थे और इसके लिए क्या स्टेप्स आर्बिय और बाकी के बैंक्स जो आपको ले रहा है ये सारी ही चीज़े आज के सेशन में जानने वाले हैं आपके एक्जाम के लिए भी इंपॉर्ट फ्रॉड जो है वो होने लग रहा है जिसमें सिर्फ आपको कुछ missed calls आती है और आपके खाते से जो पैसा है वो गायब हो जाता है तो यह कैसे होता है सिर्फ missed calls है यानि आपने कुछ उठाया नहीं है आपने ना कोई phone उठाया है ना किसी को कोई अपना password दिया है ना कोई OTP सिर्फ सिम यहाँ पर swap हो रही है swap का मतलब है अदला बदले swap का मतलब बदल जाना दो चीजों का तो यहाँ पर सिम swap हो रही है बट कैसे तो आपको सबसे पहले यहाँ पर कुछ missed calls आते हैं किसी को तीन चार missed calls आते हैं किसी को 57 missed calls आते हैं ठीक है और आपके पैसे गायब हो यह पहले किसी भी तरीके से हो सकता है टेलीकॉम कंपनी से इनके कुछ लोग हो जहां से आपका data ये लेते हैं आपका phone number हो गया आपका address हो गया आपका bank account की details हो गया तो पहले तो ये सारी details ये लोग arrange करते हैं आपका phone number वगेरा यहाँ पर मैंने आपको बता दिया address वगेरा औ और उसके बाद आप ही के number की आपकी जो original SIM है उसकी एक नकली उसकी एक duplicate SIM बनवाते हैं इसी को कहते हैं SIM को swap कर लेना ठीक है तो उसी number की एक duplicate SIM बनवाते हैं और आपकी number पर basically यहाँ पर ये लोग क्या करते हैं उस duplicate SIM को जो है activate कर लेते हैं वो duplicate SIM जब तक activate नहीं हो जाती है य आपके number पर जो original messages वगेरा होते हैं वो आने बंद हो जाते हैं वो duplicate SIM पर जो है किसी तरीके से यहाँ पर अगर for example messages जा रहे हैं आपका OTP जा रहा है आपकी सारी चीज़े जा रही है तो वहाँ पर उस SIM को यूज़ करके यह आपका सारा पैसा यहाँ पर निकाल लेते हैं रा करते क्या है यह यह आपको miss call देते हैं चेक वगेरा करने के लिए इस तरीके से miss call आएगी आपके phone पर multiple miss calls आएगी ठीक है और यहाँ पर जो है यह सारी चीज़े करने के बाद scammers जो है वो intercept कर लेते हैं banking authorization messages यानि OTP वगेरा जो है वो सारा उनके पास चला जाता है और आपक के पास OTP वगेरा सब लोग सब कुछ आ रहा है तो और अगर एक बर OTP एक बर password आने के बाद वो login कर लेते हैं आपके bank के portal पर ठीक है और आपका पैसा जो है यहाँ पर basically OTP को use करके जैसे होता है मालनो net banking में भी ऐसा होता है कि पहले हम net banking खोलते हैं net banking के लिए OTP मांगता है इनके पास OTP है वो OTP डाल देते हैं और उसके बाद पैसा एक खाते से दूसरे खाते में transfer कर लेते हैं और फिर दुबारा से net banking में दो तिन बार OTP मांगा जाता है बड़ इनके पास सारे OTP जो है वो generate होते रहते होते रहते और यह इस तरीके से पैसा जो है वो transfer कर देते है ठीक है तो यह basically एक यह मतलब है कि क्या होता है actually यह SIM swap काफी time से यह news चल रही है कल से बहुत ज़्यादा news में है यह पूरी जो चीज है so इसके लिए जो है यहाँ पर बहुत सारे banks हो गया RBI हो गया बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर बहुत सारी जो authorities है वो अलग-अलग rules भी लेकर आई हैं जैसे अगर किसी को भी protect करना हो अपने आपको the individual should remain vigilant आपको सतर्क रहना पड़ेगा ठीक है आपको इस तरीके के activities आपको देखते रहना पड़ेगा कि आपके phone में कोई messages आ रहे हैं कोई emails आ रहे हैं उनको अगर कोई unknown किस भी तरीके का scanner आ रहा है कोई link आ रहा है उस पर click नहीं करना है या फिर कोई भी ऐसा alert वाला email आ र network नहीं आ रहे हैं ठीक है हो सकता है आपके phone में network नहीं आ रहे हैं और वो duplicate SIM कोई और आपके ही number की use कर रहा है और उसके पास जो भी है चीजे password वगेरा जा रहे हों ठीक है तो इस तरीके से अगर network नहीं आ रहा है तो अपने जो भी bank वाले है जो भी you know customer care है उनको call करके पू नहीं करना है phone switch off हो गया उसको ignore नहीं करना है तो यह सारी चीजे और change the bank password regularly आपको अपने bank के password in fact phone के password भी regularly change करते रहने है ठीक है register for SMS and email alerts ठीक है email alerts अगर आपके पास आ रहे हैं banking transaction को लेकर तो उन पर आपको ध्यान देना है और उसके बाद जो है bank की authorities को भी आपको contact करना है अगर इस तरीके के कुछ fraud या इस तरीके की कुछ गतिविदिया आप encounter करते हो तो ये भी कुछ यहाँ पर जो है तरीके हैं जो RBI और अलग-अलग banks ने suggest किये हैं RBI ने इससे पहले आपने tokenization का नाम भी सुना होगा tokenization करके भी एक rule आया था जिसमें क्या है कि आपको अपने बेसिकली कार्ड के लिए यूज किया जाता है बट है तो financial losses के लिए ही जहां पर आपको अपना कार्ड नंबर या OTP ये सारी माफ की जगा कार्ड नंबर वगेरा जो है वो डालने की ज़रत नहीं है ताकि आपका कार्ड नंबर किसी और के पास ना जाए आपका CVV किसी और क पास ना जाए तो आपके लिए एक token generate हो जाता है तो वो एक तरीका था जो जो है RBI ने शुरू किया है उसके अलावा जो कुछ suggestions bank ने दिये है वो ये है कि अगर आपका phone जो है कोई network connectivity नहीं दिखा रहा है तो आप तुरंत inquire करो अपने mobile operator से ठीक है क्योंकि हो सकता है कि वो नकली sim से आपका कोई phone चला रहा हो ठीक है I mean नकली sim से आपका कोई number यूज़ कर रहा हो do not share कोई भी personal या फिर account details आप अपनी share मत करो phone पे on any incoming call ठीक है so कोई भी incoming call आती है कोई OTP password मांगता है do not share it don't even verify the detailed person already seems to have them ठीक है बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं कि आपको आपकी अ अधार कार्ड भी है फिर भी आप उसको कोई भी details मत share कीजिए register for email and SMS alert with your bank ठीक है अपने bank को जो है यहाँ पर regularly बोल दो कि जी मुझे इस तरीके के SMS और email alert आने चाहिए ठीक है keep a check on the transaction regularly कि आपके खाते में कितने पैसे थे और कितने पैसे हैं इस पर जो है check रखिएगा install a security app अपने phone में भी आप एक security app install कर सकते हैं ताकि किसी भी तरीके का malware अगर आपके phone में आता है या किसी भी तरीके की unwanted गतिविद्या होती है तो वो उसको definitely track कर सके आपको बता सके और stop कर सके ठीक है आपको थोड़ा सा इससे जानकारी मिली होगी कि actually यह जो swap scam है SIM swap scam है यह क्या है किस तरीके से technology advance हो रही है और इसका कितना जादा misuse हो रहा है पहले क्या होता था कि कोई आपको phone करता था OTP पूछता था तबी इस तरीके के scams होते थे अब तो वो भी पूछने की जरुरत न अगर आपने वो उठा लिया तो आपके phone में किसी भी तरीके का virus चला जाता था अब तो उठाने की जरुरत नहीं है तो कही ना कहीं जैसे जैसे technology advance हो रही है वैसे वैसे उसका misuse भी advance होता जा रहा है ठीक है आपको अब तो phone भी उठाने की जरुरत नहीं है फिर तो हम इसम परीके के fraudsters पकड़े गए तो उनके लिए punishment का भी प्रावधान होना चाहिए और और जाधा strict rules RBI और तमाम जितने भी banks है हमारे उनको लाने चाहिए ठीक है तो यह आज का topic था मैं आप सभी को बता दू कि अगर आप किसी भी banking exam के तयारी कर रहे हैं तो अगर 24-7 आपको double validity आज के लिए दे रहा है make sure कि अगर आप NHB specifically अभी एक batch है जिसमें आपको एक ही paper देना है और फिर उसके बार directly interview है बहुत अच्छा batch है इसमें आप जरूर enroll कीजे 26 तारिक से हमारी अभी अभी classes शुरू हुई है October से आप इसमें enroll करने के लिए Y674 जब आप use करेंगे तो maximum discount आपको मिल जाएगा RBI का भी हमारा batch already चला हुआ है इसके अलावा मैं आपको बता दू कि current affairs का मेरा एक batch है the bigger picture plus जिसमें मैं आपको एक साल के current affairs, government scheme, static GA ये सारी चीज़े करवाती हूँ जो आप जितने भी 3-4 exam target कर रहे हो सारे की current affairs, सारी ही phases के आपके यहाँ पर cover हो जाएं आपको अभी के लिए आज के लिए available है, double validity और maximum discount लेने के लिए Y674 जब आप use करोगे और ADA247 के app से enroll करेंगे तो आपको maximum discount with double validity मिल जाएगा, अगर आपको अभी भी कोई doubt रहे गया हो, pinky current affairs, ADA247, ये मेरा telegram channel है, आप इसको join कर सकते हैं और मेरे साथ जोड सकते हैं, आज के लेतना ही, thank you so much everyone, bye-bye.